हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके असाइनमेंट सबमिशन की लास्ट डेट के बारे में। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आपके असाइनमेंट सबमिशन की जो लास्ट डेट है उसे एक्सटेंड किया जाएगा, पर स्टूडेंट्स का कहना था कि अभी तक असाइनमेंट सबमिशन का नोटिस नहीं आया। तो मैंने अपनी वीडियो के माध्यम से आपको बताया था कि आपके असाइनमेंट सबमिशन की जो लास्ट डेट है उसे हंड्रेड परसेंट एक्सटेंड किया जाएगा और जो नोटिस है वो कभी कभार लेट रिलीज़ किया जाता है। तो आपका जो नोटिस है असाइनमेंट सबमिशन का वो ignou ने यहाँ पर रिलीज़ कर दिया है। जब आप ignou के ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे, नीचे जाएंगे जब आप न्यूज़ एंड अनाउंसमेंट वाले सेक्शन में, तो यहाँ पर आपको ये नोटिस देखने को मिलेगा। इस नोटिस में आपको बताया गया है कि आपके असाइनमेंट सबमिशन की जो लास्ट डेट है उसे तीस नवंबर तक एक्सटेंड कर दिया है। मैंने आपको अपनी वीडियो में अपनी वीडियो में बताया था कि ये डेट जो है वो दस नवंबर या पंद्रह नवंबर तक एक्सटेंड होगी, पर आपके लिए बहुत बड़ी बिग न्यूज़ है कि ignou ने ये नोटिस दो नवंबर को रिलीज़ किया और आपको यहाँ पर इस नोटिस के थ्रू बताया है कि आपके असाइनमेंट सबमिशन की जो लास्ट डेट है, चाहे आप ऑनलाइन प्रोग्राम कर रहे हो ignou से, चाहे आप ओडीएल प्रोग्राम कर रहे हो, आपका कोई प्रोग्राम हो, आप किसी भी रीजनल सेंटर, किसी भी स्टडी सेंटर के स्टूडेंट्स हो, आपके असाइनमेंट सबमिशन की जो लास्ट डेट है दिसंबर दो हज़ार तेईस एग्ज़ाम के लिए वो तीस नवंबर है। यानी तीस नवंबर तक आप सभी स्टूडेंट्स अपने असाइनमेंट सबमिट कर सकते हैं। आपको एक महीने का और समय दे दिया है। अब आप लास्ट डेट का वेट ना करते हुए आप जल्द से जल्द असाइनमेंट बना लें, क्योंकि मैंने अपनी पहले ही वीडियो में बताया था कि आप लास्ट डेट का वेट करते रहते हैं, जिसकी वजह से लास्ट डेट निकल जाती है और आप अपने काम कंप्लीट नहीं कर पाते हैं। तो इसलिए आप तीस नवंबर का वेट ना करें, आप जल्द से जल्द असाइनमेंट पहले ही अपने असाइनमेंट सबमिट करवा दें बनाकर, जिससे कि आपको आगे वेट ना करना पड़े और ना ही कोई प्रॉब्लम हो आपके साथ। इसलिए तीस नवंबर यहाँ पर ignou ने असाइनमेंट की लास्ट डेट एक्सटेंड कर दी है। आप, आप आराम से अपने असाइनमेंट बना सकते हैं। और असाइनमेंट से रिलेटेड कोई भी आपकी क्वेरी है या असाइनमेंट आपको परचेस करने हैं या आपको असाइनमेंट बनाने नहीं आते हैं, तो आप मेरे से टेलीग्राम या इंस्टाग्राम पे जुड़ के आप असाइनमेंट परचेस भी कर सकते हैं या असाइनमेंट से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो वहाँ पर आपको सारे आंसर मिल जाएंगे। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।